मदर से जाएगी तो दीन की अच्छी तालिम हासिल करेगी ये जगह तो अल्ला के नेक बंदों के लिए है क्या तुम नमाज अदा करती हो पाचो वक्त के नमाज अदा करती हो अकेली आने से डरती हो अरे तो सारे कपड़े नहीं उतारोगी तो जन्नत कैसे देखोगी मुझे नहीं देखनी कोई जन्नत वन्नत लेकिन तुझे नहीं देखनी तो हमें तो जन्नत देखनी है अल्ला के लिए जोड़ दा दुनिया में सुन्दर नाम है दो ही एक क्रिष्ण एक राम बरसान तुम जैसी सेगडों करने आया आती है रोज खाली आती है भरके जाती है अरे चाटो पिंदिदास का भी कोई जवाब नहीं आपकी बेटी जन्नत मदर्से से भाग आई है नहीं अम्मी अमें दुपारा वहां नहीं जाना है अरे तु क्या तेरे फरिष्टे भी जाएंगे अब तु हर रोज नेरी एशगा का सितारा होगे मैं इन नापाक लोगों के कफन में गफन नहीं होना चाहती जन्नत यही है वो मौलवी जिसने हमारे जिन्दिगी को नापा किया है अल्ला के कहर से डर ना लाया क्यों? क्या खुदा कुछ भी कर सकता है? अल्ला कुछ भी कर सकता है इंस्पेक्टर साब अरेस्ट करिया इस मौलवी को इश्वर और ये बाबा चांद साइं दोनों तुम्हें माफ कर देंगे आप एक हिंदू होकर जूटे मक्कार मुस्लिम के लिए हम पर इल्जाम लगा रहे हो आखिर किसलिए मैं ना हिंदू के साथ हूँ ना मुस्लिम के साथ मैं हूँ सिर्फ सच्चाई के साथ तुम नास्तिकों नास्तिक इंस्पेक्टर साथ पकालिया इस धोंगी बाबा को अलबे धोंगी बाबा जोट है बिल्कु जोट है सब धामा की करतूरत है अदानत ने जन्नत और संजीदा केस में बाबा चांचाई और मौलवी को सुनाई आजीवन कारावास की सजा और कोई भी ऐसा पंप इस दुनिया में नहीं बना जो मेरा हिंदूस्तानी खून निकाल कर अर्बी खून मेरे अंदर डाल दे ना मुराद दीन के फरिष्टे को तु जेल पहुंचा के खुशी जाहिर कर रही है तु मेरे लिए मर चुकी है उठे रे जिया में कैसे दर्द की नहरिया हाथ ना आए समय की चिरईया हाथ